नमस्कार, स्वागत एवं अभिनंदन पुनः मेरे चैनल अक्षय ज्ञान पे। आज आपके लिए पार्ट चार जल अभ्यास है किसका? ये hmaraparyayvaranclass678 जो हमारी पुस्तक है कक्षा छः सात आठ की उच्च प्राथमिक स्तर पर जो लगी हुई है, तीनों कक्षाओं के लिए एक ही बुक निर्धारित है, एक ही पुस्तक निर्धारित है। तो ये सभी तीनों कक्षाओं में पढ़ानी होती है। और ये hmaraparyayvaranclass बहुत ही अच्छी पुस्तक है। ये पर्यावरण के प्रति जागरूक करने के लिए बहुत ही अच्छी जानकारी है इसके अंदर। हर तरह के हमारे जो पर्यावरण है, अब बच्चों को पता होना चाहिए पर्यावरण क्या होते हैं, हमारे चारों ओर हम जिससे घिरे हैं वो पर्यावरण कहलाता है। आज हम जल के बारे में अध्ययन करेंगे, जल के प्रश्नों को देखेंगे। तो जल क्या है? वाटर, वाटर यानी एच टू ओ। जल हमारा, जल से ही हम जीवित हैं, जल के बिना जल ही जीवन है, जैसा कि कहा भी जाता है। प्रश्नों के उत्तर दीजिए, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सर्वप्रथम, समुद्र का जल पीने योग्य क्यों नहीं होता? ठीक है, क्योंकि वो खारा होता है। समुद्र में जल में, समुद्र जल, समुद्र में जो जल है घुले विभिन्न लवणों के कारण समुद्र का जल का स्वाद खारा या नमकीन होता है, इसलिए वह पीने योग्य नहीं होता है। आप देखिए जहाँ जहाँ समुद्र किनारे जितना एरिया है वो आपका सब खारे पानी का होगा। ठीक है, जल के कौन-कौन से स्रोत हैं? तो पृथ्वी पर जल के तीन प्रकार के स्रोत हैं, धरातलीय स्रोत, भूमिगत स्रोत और हिमनद। ठीक है, आपका जो हैंडपम्प वगैरह जो हो जाता है, भूमिगत जो नीचे से आता है पानी, आपका हिमनद ऊपर से वो पहाड़ों से आता है, वो हो गया। मीठे जल के स्रोतों की सूची बनाइए, नदी, तालाब, झीलें, कुआँ आदि। जल हमारे लिए क्यों उपयोगी है? जल क्या है? जल हमारे लिए क्यों उपयोगी है? क्योंकि जल ही जीवन है। जल न केवल हमारी प्यास बुझाता है बल्कि हमारे दैनिक जीवन की विभिन्न गतियों के लिए भी आवश्यक है, जैसे कृषि, उद्योग, घरेलू कार्यों, पर्यावरण, मनोरंजन आदि में जल अत्यंत आवश्यक है। कृषि बिना जल के हो नहीं सकती और जब कृषि नहीं होगी तो खाने के लिए अनाज नहीं मिलेगा, फल नहीं मिलेंगे। हमारी जो कॉपी किताब पेन है जो वो सब किताबें भी तो पेड़ों से ही बनती हैं, और कागज़ होता है जो। घरेलू कार्य जो हमारा खाना पीना बनना है, बर्तन धुलना है, नहाना धोना है, जितना भी दैनिक कार्य पर्यावरण और जो सिंचाई के लिए भी चाहिए। जल के धरातलीय स्रोत से आप क्या समझते हैं? जल में, जल, प्रकृति में जल तीन रूपों में पाया जाता है। ठीक है, ठोस, द्रव और गैस, तीन प्रकार का। ठोस जैसे कौन सा होगा? पहाड़ों पर जमी बर्फ जल का ठोस रूप है। ठीक है, आपका फ्रिज में जो पानी रख दीजिए वो आपको ठोस रूप में मिल जाएगी बर्फ बन के। नदियों, तालाबों, झरनों, समुद्र में बहता पानी जल का द्रव रूप है। वायुमंडल में उपस्थित जलवाष्प जल का गैसीय रूप है। अब है अगला, खाली स्थानों की पूर्ति कीजिए।
पृथ्वी पर उपयोग होने वाले कुल जल का सबसे अधिक भाग किसमें प्रयोग होता है? सिंचाई में। समुद्री जल में लवणों के खुले होने के कारण ये जल खारा या नमकीन होता है। जल में क्या होला? लवण होते हैं, इस वजह से पानी खारा होता है। हिमनद स्वच्छ एवं मीठे जल का स्रोत है। पहाड़ों पर जमी बर्फ का जल का ठोस रूप है। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, सही वाक्य के सामने सही तथा गलत के सामने गलत का चिन्ह लगाना है। अब नदी भूमिगत जल का स्रोत है? नहीं। जल ठोस रूप में क्या है आपका? नदी है कि नहीं है? नदी नहीं है, इसको मैं यहाँ पे क्रॉस कर दूंगी। जल ठोस, द्रव तथा गैस तीनों रूपों में पाया जाता है, एकदम सही है ये। समुद्र का जल मीठा होता है, ये आपका गलत है। प्रत्येक जीवधारी के लिए जल अत्यंत आवश्यक है, एकदम सही है आपका। ठीक है, अगला प्रश्न है, सही मिलान कीजिए। नदियों नालों का जल क्या होता है? समुद्र में मिलता है। समुद्र का जल खारा होता है। प्रकृति रूप में उपयोगी जल सीमित मात्रा में है। गंगा तथा यमुना नदियों का संगम प्रयोग में होता है। नदियाँ मानव जीवन के लिए महत्वपूर्ण हैं। तो अभी इस तरह से हमने ये आ, सही मिलान भी कर लिया है। अच्छा देखिए, इसमें हमने जल के बारे में पढ़ा, बहुत अच्छे सा पाठ हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण है। सबसे अच्छी बात ये है कि इसमें जो जानकारी है बच्चों के लिए बहुत उपयोगी है और बच्चों को समझाइए कि जल का दुरुपयोग न करें, जल का बहाव न करें, फालतू का वेस्ट न करें, जितना ज़रूरत हो उतना पानी का उपयोग करें। ये हर बार हम बच्चों को बताएंगे, प्रतिदिन बताना पड़े तो प्रतिदिन बताएंगे। इससे हमारा पानी की जो सेविंग होगी वो भी अच्छा होगा और सेव एनवायरनमेंट पे भी हम आ, उसका आ, इस बहाने उसमें सहयोग कर सकते हैं। क्योंकि सेव एनवायरनमेंट के लिए ये कोई ज़रूरी नहीं कि आप पेड़ पौधे आप पेड़ पौधों की रक्षा कर लें, ये भी बहुत बड़ी बात है, ये भी एक योगदान है। चलिए ओके, फिर मिलती हूँ अगले चैप्टर के साथ में।